चेहरे के लिए, अगर आप हाथ को पाउं पे या गर्दन पे भी इस्तमाल करना चाहती है, तो आप ये पूरा पैक्ट डाल दें, यानि चेहरे पर एक टीस्पून डाल के आप अपलाई कर लें, बाद में बाकी की बाकी की बाकी का सारा पॉडर डाल दें, और पिर इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगा, मैं हर वीडियो में कहते हैं कि जल्दा जी नहीं के टेक बात तसली से आप बना लेंगे तो रिजल्ट की आपको बहुत अच्छा मिलेगा, ब्लीच काॉडर और हल्दी को अच्छी तरह से मिक्स करना हैं और इसके पाद आम इसमें एक से दो टीस्पून दूद के मिलाएंगे, अगर कच्छा दूद नहीं आप उपला हुआ भी ले सकते हैं, अब इन तीनों चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इससे आपको कि आपकी क्रीम ब्लीच कियार होने के बात पूलेगी नहीं और इसको अपलाई करने में और इसके बाद चाहिए हो आपने इसमें प्रेम ब्लीच शामिल करनी है, लेकिन यहां पर मैंने क्या करना है कि मैं आपको क्योंके हाथ और पाउं पे बाजों पर करके दिखा रहे हूँ हूं मैं इसे चेरे पर अपलाई यदि नहीं करूँगी तो मैं इसमें बाकी का और चहरे बिज़ा भी मैंने अपनी शामिल है आपको ब्लीज क्रीम हों हम उसमें इसमें ब्लीज क्रीम लेने की अपना नहीं है सबस्सक्राइब भी बहुत अब शामिल आपS कर दिए भी आपको भी लिज़र्ट नजर आएगा अगर आप उपतार नहीं इस्तेट थे किना सी leg मिलें वायजेते लिए लिए इसके ब्लीच क्रीम के नहीं है आप देख सकते हैं कि दूसरी ब्लीच की तरह भी फांव की शकल में नहीं आई है इसको बनाने का यही सिक्रेट है ताके इसको पहचाना ना जा सके कि यह ब्लीच क्रीम बनाई जाती है तो आप इस प्रेश की मदद से अपने चेहरे पर अपलाई करें जैसा कि मैंने पहले भी आपको बिता दिया कि चेहरे के लिए अपने 31 स्पून पाउडर लेना है अगर चेहरे के लाव आप अपने घर्दन पे हाथ पाउ बाजों पर करना चाते हैं तो पूरा पैकेट पीच का डाज़ए अच्छे तरह से इस पीच को अपने हाथ पाउप पे अपलाई के लिए और हाथ पाउडर और गर्दन और बाजों के लिए आप इससे पच्चिस मिन यह जो मैं लोग प्लाइ नहीं देंगी मैं दूसरा हात पर भी प्लाइ कर लियकी है और फिर उसके बाद आपको बिटाते हैं कि आगे चलके हम रहे चरूल पर करना है कि हम इसका डॉपल बिटाई प्रिफों देख सकते हैं that I am apply तो एक हाथ के अपर जाय होकी that I am beat but I am beat again so that I am dry the other way. जर्णे बीट करनें जब तक the dry the dry is not be conscious of the skin. अगर हम की पीजित है तो आप एक टीज्शों या 1-1.5 टीज़्फों बिखा गाए यह बहुत ज़्यादा संस्क्रीग है तो पराय मेरबाने इसके अप्लाइद माते करें दोरह हाथ पहने इसको पीट कर लेने के बाद 5-7 मिनट दूबारा सब्सक्री इंतजार करना है ताकि यह अपना वाथ से आप अच्छी तरह से कर लेंगे इसके ड्राय होने दूँगी 10 मिनट के लिए यह 5-7 मिनट के लिए उसके बाद आप देख सकते हैं कि यह बिल्कुल ड्राय हो चुकी है जैसे कि आपको देखने में भी नदर आ रहा है कि मैं इसको इस तरह से रिमूव करूंगी कि मेरे हाथ को चिपकेगी नहीं आप इसको जब हलके हाथ से यह रिमूव करके रेखेंगे तो आप वाइट निंग आपको बादा तौर पर यहीं पर नजर आ रहे है तरह से इसको अटाके देखे आपको आपका मत्रूपा रिजर्ट यहाँ मिल चुका होगा अगर को थोड़ी बहुत कुंजाइश रहती हो तो तो तीन मिनट आप इसको दुबारा से वेट करते हैं और पाने से शावर करके अगर आपके स्किन बहुत जाए होगी कि जल्दी सूप जाएगी तो आपने जल्दी नहीं उतारना इसको पत्चीस मेंट के लिए आपको रिशावत करें आपने हाथ के पर इसको इसको टाइम पूरा होने दे अपने हाथों का मसाज करूँगी और मैं इसे गिले हाथों पर करूँगी बहुत ज्यादा गिले नहीं होने चाहिए वेट हैंड होने चाहिए और आपने दो से पांच मिनट जाएगी आपको वाइटिन नजर आना शुरू हो जाएगी इसके लाव मुझे वीडियो के मतलि अपने फेट बैक जरूर देनिया चाहिए आप इसको अपलाइ करने के बाद में जब आपको रिजर्ट मिल जाएगा और इसको जिनका मतलब कलर बहुत ज्यादा डार्क है वो लोग के हल्दी वाली पीजिए जैसे कुम सब चाहते हैं कि हमें बेस बनाने के लिए जिनका डार्क होता है वो पहले उसको यलो बेस के साथ हम जो है वो फ्लाइ करते हैं उसके बाद कुछ और बनाते हैं तो इसी तरह से हल्दी मिला लेने से सिरफ आपके बाल कोल्डन नहीं होंगे आपको वाइटिंग की जैसे जैसे मैं में मसाज करते जा रही हूं आप सब अपलाई किया और फाइनली ये ट्राइ हो जुका है मेरी स्किन के अदर जजब हो गया है तो आपके रिजल्ट आपके सामने है मेड कर्टिंग के रिजल्ट देखने के बाद आपको बहुत जादा पसंद आई होगी इसको आपनी फ्रेंड्स के साथ शेर करना मात पूद य गबती इसके बहुत अच्छी फीच क्रीम है जिससे आपको हल्दी शामिल कर लेने के विज़ा से बूच शामिल कर लेने के विज़ा से जलन भी मैसूस नहीं होगी आपको रिजल्ट भी पहुंत अच्छने का इत्मी मैने से विडियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दनिया में दुबारा कैसे ढूड़ेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे शेनल को सब्सक्राइब कर लीए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाम विडियो आप तक पहुज़ेंगें